ताजा तरिन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और विल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें मैं हो स्लामुद्दिन खान और आप देख रहे हैं प्रहा टाइम्स मुम्बरा में हॉकर्स की समस्या सबसे बड़ी है आए दिन हॉकर्स को लेकर बवाल उठता है राजो गांदी हॉकर्स यूनियन के लोगों को मित्तल में मार्केट लगवा दी गई है तो आप लोग फिर क्यों नहीं गए जिस तरह से राजो गाधी होकर स्वल यूनियन के लोग गए तो आप लोग फिर क्यों नहीं गए गैंगा माये शायर साब ने गुलाब पर्क के इर्शाद भाई को लेके 400 गाले की जगा दे दिये, दूसरी यूनियन है भी या नई भी जानने की कोशिश उन्होंने किये नहीं, हमारे अलाव भी एक और नई यूनियन है, उनको भी उनको कहना चाहिए था, सबको मिला, आपके अलाव राजयो गांदी होकर्स यूनियन को पहले जगा दे दी, वो 400 गाले बढ़ गए, उसके बाद जो अंदर जंगल में जगे है, वो हमें दी जा रही है, तो इस तरीके की नाइन साफी मन्पा हमारे साथ कर दी ये बात हमें समझ के बाहर है, हमारी रिक्वेस्ट है आपके परीबन दो महिने बाद, और हम आज तक मतलब बेरोजगारों के घुम रहे हो, तो हमारे माने जितन दरावाट साब की महरबानी है, जो उन्होंने वो प्लॉट खाली करा के हमको दिये तो रमजान में हमारा भला हो गया, और ना हम ना यांके रहते, ना वांके रहते, अभ परा कि आप लोग वांग क्यों नहीं करते आके? हर एक को बता चुके है, लेकिन मुम्रा के अंदर जो है ना जैसुआल साब के अलावा किसी की चलती नहीं है, तो उन्होंने रोट पे मना कर दिये, हम भी काइदे से उनकी मान लिये, क्योंके कानून तोड़के हमें आके जाना नहीं है, तो उन्होंने मित्तल में ही जाने क पेपर वर्क को बिठा के दिया गया है, उसके अंदर यहां के लोगों को भी एज्जेस करके, चार लाइन बना के सब को घुसर के देजिए, मतलब अंदर ना जाना पड़े हमको भी बाहर देजिए, एज्जेस करेंगे, तो वहां पे हजार लोग भी आ जाएंगे, अब हो सोचेंगे, इतना बड़ा बड़ा इतना बड़ा चाओडा रोड लेके बटेंगी, तो यह हो नहीं सकता है, बस वही एक उप्शन है, वरना फिर हम बात में भी सोचेंगे हमें क्या करना है जो आपके लीडर है सरद राओ रवी राओ, आप लोगों ने उनसे कभी अपनी तकलीफों को लेकर मुलाकात की, कभी उन्होंने पेपर वर्क किया, कभी संजी जैसावाल से इस बारे में कुछ चर्चा की छे मैना पहले हमने मोर्चा निकाले थे पुरो धाने से, संजी जैसावाल के वहाँ जाके हम दो लाक लोग गए थे, तो उन्होंने आसवासन दिया था कि मतलब बायोमेट्रिक सर्वे चालू है, हम बहुत जल्दी इनको लाइसन अलाओ करेंगे और आपके लोगों को सब्तर में देने की बात करें, अभी उसकी कोई गैरेंटी नहीं है कि वो कब बनेगा, कब आपको मिलेगा, इसका कुछ हता पता नहीं है, तो फिर सड़क पर भी धंदा लगाना मना हो गया है, तो फिर आप लोग ऐसे में आप करेंगे क्या, रमजान में बाद ये धंदा खतम होने के बाद, आप लोग क्या करेंगे फिर? लेना नहीं है, कानून तोड़ना नहीं है, हम काईदे से चलेंगे और काईदे से जाएगे, हमारे मानिन्या वाट्स आपके बतुलेगे, राजू गांधी यूनियन के महमध दिर्शाथ देख क्या कुछ कहा है, लेकिन कुछ होकर सही से हैं, उनका कहना है कि सिर्फ आपको परसनली मामला है, असल देखा जाया तो देखे, पहले हमारा परसनली कैसे है, कि आपको पहले इजाज़त मिल गई, आप पहले लगए, अगर मित्तल में देना था, तो सभी होकर्स को बिठा कर एक जगहा, मीटिंग करके, उसके बाद कूपन डाल के सभी को देना चाहिए, ना कि सिर्फ आपके यूनियन के ही लोगों को इसमें एलाउट की जाए, एकी जगहां पर दुकान मिले, और आगे के साइड मिले, जो होकर्स बच रहे हैं, उन्हें फिर मित्तल में इधर उधर कहीं भी लगाने की इजाज़त दे जाए, तो फिर कैसे ये उनका परसनली हो चेले की जाए, किस परसाशन के पास गे, किस टीमसी के पास गे, किस नगर शेवक के पास गे, कहा कहा? हम सिर्प टीम्स के पास जाते हैं। ठीम्स हमें लेटर दता हूं। ठीम्स हमारे को कॉपरेट करती है। जब करवाई होती है तो मैं कहां जाओंगा। तुम्स के पास जाओंगा। उप्रेट। अब ही आरोप लग रहा है कि आप यहां पर जो गाले देते हैं तो वो गाले एक दूसरा आदमी खरीदता है और फिर दूसरे होकर्स को उससे कई गुना ज्यादा दाम में उस गाले को बेचता है तो आप अगर राजुगांदी होकर्स यूनियन के अध्यक्ष है तो आप इस मार्कीट में क्या हो रहा है, क्या गलत है, क्या सही है, उसको आपको रोकने में आपका फैसला अहम होता है मेरा फैसला है मैंने इसके लिए ना गेट पे लिखेट पहली लगा दिया ना कोई बेचेगा ना कोई भाड़े पे देगा वो लिखना एक अलग बात है आप करका क्यों नहीं रोकते उसको कमाल की बात करो आपको ख़बर नहीं है जाब यूनियन के अद्धक्ष आपको ख़बर नहीं है जब आप बताएंगे कितने होकर्स हैं आपकी उनियन में? मेरे 465 है. अपना रावल आपरमेंट से लेके और अपना हभीबा तक थे. उसके पाँ जब हमने अजुवा लिया ना तो 65 हमारे वहापे बढ़ गए. यह बात सच है कि लोग यहां पर गाले खरीदते हैं और दूसरे को बेचते हैं यह मेरे को इसकी ख़बर नहीं है इस चीज के मेरे को इलमी नहीं है आप अपने होकर पर नजर नहीं रख रहे हैं कि आपके होकर्स क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं यह दुकान किसको आप लेकिन फिर भी आपके में होकर है तो आपको जानकारी होने चाइए कोई नया मार्किट में तो आप है नहीं आफ 465 कमPart कियées लेकिन दुकान किसले यह यह आपको नहीं भालते हैं तहो इतना हम सबका नाम है हमको मालम नहीं हमारे पसक्राइ़ मैं नहीं प्रप जमाई रइश्टर में सब का नाम है जब हमको लिकलना रहता है या किसी को पुलाना रहता है तो हम उन्हों रेश्टर दखते हैं उनका फोटो लगा हुआ है फिर उनको बलाते हैं आपके ऊपर तो ये भी आरोप लग रहा है कि कई नगर सेवह को के जो है उन लोगों आपने यहां पर गाले दिये हुए है। यहां पर खड़ी डाले यहां पर जो मज़ूर काम किये रैलिंगे लगाए हमने उसका सिर्फ चार्ज रखा था अब यह सब लाइटे लगी है इसका वायर लगाए मीटर लगाए एक फोकट में आता है क्या है सब लोगों को सब फिरी में चाहिए वहां दुकान रोट पर दे रहे थे वह समझ में आ रहा था यहां पर हजार रोट लगाते थे तो आप लोग भी देते हैं लोगों किसी को ने देते थे फिरी सिर्फ मेरी एक वाहिद यूनियन है चाहर सो पैंशेट या 390 हमार थे वह किसी को एक उर्पे हाथ तलग कहरा में नहीं देते थे इस दस पंदे साल पहले कि मैं बात नहीं कर रहा हूं मैं जब से चार्ज लिया हूं कोई बोलने सकता है कि मैं आफता इससे लेता हूं आप सापिद करके दिखा दो मेरे को मिस्गाइट कर रहे हैं ये बताए कि आप 465 आपके यूनियन में दुकानदार है तो आप क्या इसे ही ले एक कड़का हूं हमको दिया गया है गरावनपरस थ्री वह बनने वाला है यह रोट जैसे जो यहां से रोट के उपर ही है जस बाजू में यह सोच के मैं नहीं जगा लिया कि भाई हमारी चुमार कि कौन बताया कि यहां पर बनने वाली है या आपको मिलेगा देखे से यहां पर आने यहां लिकित में लिए भाई हम यहां प्यार है आपको पहले बताया गया कि वहां बनेगा उसके बाद आप लोगों ने यहां पर इसक आम लिए मारी मर्केट जम जाएगी फिर वाजिम सिफ्टोंने में कोई दिकत नहीं होगी तो कुछ बताया है कि कब त जोन होता तो शायद आज हॉकर्स को ये मुसीबत का सामना नहीं करना पड़ता अब जरूरत है हॉकर्स को एक होने की और अपने लिए हॉकर्स जोन की मांग करने की ताकि उनका हक उन्हें मिल सके तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्रहाटेंग